Hello everyone, I am Ayesha from National Academy of Fire and Safety. तो आज मैं आपको कुछ डेफिनेशंस के बारे में बताऊंगी, जैसे कि हज़ार्ड क्या होता है, डेंजर क्या होता है, अनसेफ एक्ट क्या होता है, अनसेफ कंडीशन क्या होता है, रिस्क क्या होता है, एक्सीडेंट क्या होता है, इंसिडेंट क्या होता है। इन सब के बारे में आज मैं आपको बताने वाली हूँ। तो सबसे पहले हम बात करेंगे हज़ार्ड के बारे में। हज़ार्ड क्या होता है? हज़ार्ड मतलब ख़तरा। अब डेंजर मतलब भी ख़तरा होता है, है ना। तो देखिए हज़ार्ड क्या होता है, वो आपको तुरंत हार्म नहीं करता है। होता हज़ार्ड यही है कि वो हमारा हेल्थ इफ़ेक्ट कर सकता है। इसके अंदर इतना पोटेंशियल होता है कि डैमेज के डैमेज कर सकता है, ठीक है। इसके अंदर इतना पोटेंशियल होता है कि ये कोई भी डैमेज कर सकता है, हार्म कर सकता है, हेल्थ इफ़ेक्ट कर सकता है। फिर क्या होता है, ये जो भी इफ़ेक्ट करता है वो इंस्टेंटली नहीं करता है, ठीक है। आपको तुरंत कोई नुकसान नहीं होगा, धीरे-धीरे सामने आते हैं इसके नुकसान। पर वहीं अगर मैं बात करूँ डेंजर की, डेंजर की अगर मैं बात करूँ तो देखिए क्या होता है डेंजर। कोई भी ऐसी सिचुएशन जो आपको तुरंत इफ़ेक्ट कर दे। अब मान लीजिए इलेक्ट्रिकल वायर जो गया, इलेक्ट्रिकल वायर लगा हुआ है, ठीक है। अब आपको पता है उसमें से वोल्ट फ्लो हो रहा है, ठीक है। अब आपने उसे टच कर लिया तो वो क्या करेगा, आपको इंस्टेंटली हार्म कर देगा। तो यही डिफरेंस होता है हज़ार्ड और डेंजर के बीच में। हज़ार्ड जो होता है वो धीरे-धीरे आपको हार्म करता है और डेंजर जो रहता है वो तुरंत आपको हार्म कर देता है, ठीक है। तो ये तो बात हो गई हज़ार्ड और डेंजर की। नेक्स्ट मैं आपको बताती हूँ रिस्क क्या होता है। देखिए हम कोई भी काम करते हैं, हमें पता होता है कि इसके लिए कोई भी काम करने के लिए हम रिस्क ले रहे होते हैं। अब उसमें हमें पता होता है रिस्क हमेशा नेगेटिव भी हो सकता है, हमारा रिस्क जो है वो पॉजिटिव भी हो सकता है। हमेशा नेगेटिव ही नहीं होता है, हमेशा पॉजिटिव नहीं होता है। हो सकता है इसमें कुछ लॉस भी हो सकता है और हो सकता है हम इसमें कुछ गेन भी कर सकें, है ना। तो रिस्क जो है वो ऐसा नहीं बोल सकते हैं कि बुरा ही होता है सिर्फ, इसमें अच्छा भी हो सकता है। तो ये एक ऐसी अनसर्टेन इवेंट है और एक ऐसी सिचुएशन है जो पॉजिटिव और नेगेटिव इफेक्ट दोनों दे सकती है, ठीक है। तो ये तो बात हो गई रिस्क की। नेक्स्ट हम बात करेंगे एक्सीडेंट के बारे में। एक्सीडेंट क्या होता है? देखिए तो एक्सीडेंट एक ऐसी सिचुएशन है जिसमें आपको हार्म हो सकता है, ठीक है। एक्सीडेंट जो है वो आपको चोट पहुंचा ही सकता है।
वहीं अगर मैं बात करूँ इंसिडेंट की तो वो इंसिडेंट जो रहता है वो अच्छा होता है, ठीक है। कभी कभी हो सकता है वो आपके लिए बुरा हो और अच्छा भी हो, इसमें नेगेटिव पॉजिटिव दोनों होते हैं, पर एक्सीडेंट जो होता है वो ज़्यादातर नेगेटिव ही होता है। इन केस कभी कभार ऐसा होता है कि कोई एक्सीडेंट हो जाए और आपको कोई नुकसान ना हो, उसे एक अलग कंडीशन बोलते हैं कि एक्सीडेंट हो रहा हो और आपको कोई नुकसान ना हो पाए, उसे एक अलग कंडीशन बोलते हैं। पर एक्सीडेंट में हो आपको चोट पहुँच जाती है, उसे बोलते हैं एक्सीडेंट। और इंसिडेंट में क्या होता है, कोई भी ऐसी सिचुएशन इंसिडेंट, जैसे कि मान लीजिए आप रास्ते से जा रहे हैं, अचानक आपका दोस्त मिल गया आपको, तो ये हो गया इंसिडेंट। कोई भी आप वर्क कर रहे हैं वो अच्छा हो गया, वो हो गया इंसिडेंट, ठीक है। इंसिडेंट में यही दोनों पॉइंट रहता है, वो नेगेटिव भी हो सकता है पॉजिटिव भी हो सकता है, पर एक्सीडेंट हमेशा नेगेटिव ही रहता है, ठीक है। उसमें कोई ना कोई नुकसान ज़रूर हो रहा होता है एक्सीडेंट में, और इंसिडेंट में जबकि ऐसा नहीं है, वो नेगेटिव पॉजिटिव दोनों हो सकता है। तो ये तो बात हो गई यहाँ से एक्सीडेंट और इंसिडेंट के बीच के डिफरेंस की, ठीक है। अब बात करेंगे नियर मिस की। नियर मिस क्या होता है? एक्सीडेंट की बात की हमने, एक्सीडेंट में क्या होता है, हमें चोट लग जाती है। इंसिडेंट की बात की हमने, उसमें क्या होता है, वो नेगेटिव पॉजिटिव दोनों हो सकता है। अब नियर मिस क्या होता है ये, अब देखिए नियर मिस ऐसी चीज़ होती है जैसे कि मान लीजिए कोई एक्सीडेंट हुआ, एक्सीडेंट तो हुआ पर उसमें आपको कोई हार्म नहीं हुआ, आपकी बॉडी को कोई भी हार्म नहीं हुआ। अब मान लीजिए ऊंचाई से कोई सामान गिर रहा है, बिल्कुल आपको छूते हुए गुजरा, ज़मीन पर गिर गया, वो गिरा तो पर आपको कोई चोट नहीं लगी, उसे बोलते हैं नियर मिस। मतलब कोई ऐसी घटना होना जिसमें आपको कोई नुकसान ना होने पाए, उसे बोलते हैं नियर मिस। कोई भी ऐसा एक्सीडेंट जो आपको छू के गुजरा पर आपको उससे कोई नुकसान नहीं हुआ, उसे बोलते हैं नियर मिस, ठीक है। नियर मिस के बारे में आपको समझ आ गया होगा नियर मिस क्या होता है। ऐसी अब दो चीज़, दो पॉइंट और आते हैं जिसे बोलते हैं अनसेफ एक्ट और अनसेफ कंडीशन। अब वो क्या होते हैं उनके बारे में मैं आपको बता देती हूँ। देखिए अनसेफ कंडीशन क्या होती है, मान लीजिए कोई भी ऐसी सिचुएशन क्रिएट कर देना जिसके बाद हो सकता है किसी के साथ नियर मिस या एक्सीडेंट हो जाए, उसे बोलते हैं कंडीशन। अब एक्ट वो होता है, कंडीशन बनी, ठीक है। अब उसके कंडीशन के अंदर अगर कोई पीपल आ जाता है तो उसे बोलते हैं एक्ट, ठीक है। जैसे मान लीजिए कोई सामान फॉर्कलिफ्ट के थ्रू ऊपर पहुंचा रहे हैं, ठीक है। अब वो फॉर्कलिफ्ट के थ्रू जो सामान पहुंच रहा है ऊपर, वो उसे हमने ऊपर ही छोड़ दिया। अब वो क्या हुआ, कंडीशन बन गई। अब उसके नीचे आके एक पर्सन खड़ा हो गया, वो क्या हो गया, एक्ट हो गया, ठीक है। उसके बाद अगर वो जब सामान गिर जाता है तो और आपको चोट नहीं लगती है तो उसे बोलते हैं नियर मिस।
और अगर उससे आपको हार्म हो जाता है तो वो होता है एक्सीडेंट। ठीक है, ये चार चीज़ें आपको समझ आ रही होंगी, unsafe condition, unsafe act, near miss और एक्सीडेंट कैसे होता है। ठीक है, कंडीशन हम खुद क्रिएट करते हैं, एक्ट पीपल उसके कांटेक्ट में आ जाए उसे बोलते हैं एक्ट। ठीक है, तो हज़ार डेंजर तो आपको पता चला यहाँ से, एक्सीडेंट इंसिडेंट भी पता चला, अब भी अनसेफ एक्ट और अनसेफ कंडीशन भी पता चल गया। ठीक है, मैं आपको उसको कुछ एक पिक्चर दिखा देती हूँ जिसके थ्रू आपको थोड़ा अच्छे से एक्सप्लेन हो जाएगा कि अनसेफ एक्ट और अनसेफ कंडीशन एग्जैक्टली है क्या। तो देखिए, ये है अनसेफ कंडीशन। सामान जा रहा है फॉर्कलिफ्ट के साथ ऊपर, ठीक है, अब वो जो है फॉर्कलिफ्ट जो है वो वहीं छोड़कर ऐसा चला गया है, सामान ऊपर है। अब पीपल उसके कांटेक्ट में आ गया तो ये क्या बन गया, एक्ट। कंडीशन क्रिएट हुई, तो जो पर्सन है वो उसके कांटेक्ट में आ रहे हैं तो वो बन गया एक्ट। ठीक है, अब भी वो जो सामान है वो ऊपर से गिरा तो क्या बना, वो नियर मिस, और जब सामान गिर गया तो वो क्या बना, एक्सीडेंट। ठीक है, मतलब उसने जो भी पर्सन है उसको हार्म कर दिया तो वो बना एक्सीडेंट। उससे पहले जब वो गिरा था सामान, जब पर्सन को कोई भी हार्म नहीं हुआ था तो वो था नियर मिस। सिचुएशन यहाँ से क्रिएट की गई उसे बोलते हैं कंडीशन, और अगर उस कंडीशन के थ्रू कोई भी पर्सन उसके कांटेक्ट में आ जाता है तो उसे बोलते हैं अनसेफ एक्ट। ठीक है, यहाँ से आपको ये चार चीज़ें बिल्कुल क्लियर हो गई होंगी, कंडीशन क्या होता है, एक्ट क्या होता है, नियर मिस क्या होता है, एक्सीडेंट क्या होता है। ठीक है, तो ये छोटी छोटी डेफिनेशंस जो थी उनके बारे में मैंने आज आपको एक्सप्लेन कर दिया। मे बी आपको कोई कन्फ्यूजन ना हो कि हज़ार्ड क्या होता है, डेंजर क्या होता है, अनसेफ एक्ट क्या होता है, अनसेफ कंडीशन क्या होता है, इन सब के बारे में आपको बता दिया। Okay, so thank you.